हेलो दोस्तो मल्टी एंग्री कल्चर चैनल में आपका सवागत है दोस्तों जैसा कि दोस्तों कि कई वीडियों में मैंने देसी बोडिया के बारे में बताया था तो देसी बोडिया गर्मी के सीजन में फिर से लगाया गया है दोस्तों यह बारहों मासी होता है एक तरह से कह सक तो दोस्तों यह देसी बुडिया है जो कम लागत में अच्छा पैदावार आपको दे सकता है कम लागत में अच्छा पैदावार दे सकता है और दोस्तों गर्मी के फसल में सबसे वड़ी थासियत ही होता है कि कितना सक दवा प्लस आपको पानी समय समय से पानी देना पड़त लेल हुआ है थो सबसे इनको होता है गरमी में पानी समय से पाणी और धभा का समय से चिरकाव होता है तो पौधा स्वस्त होता है जब पौधा अब करता स्वस्त रहेगा दोस्तों तो फल आटोमेटिक सुद्ध और बड़ा लंबा और साफ निकलेगा दोस्तों तो दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि गर्मी के सीजन में थोड़ा सा घास हो गया रहे का भी सामना करना पड़ता है घास भी हो जाता है जैसा आग देख रहे हैं यह घास हो गया है कि दोस्तों गाओं के लोग घास भी निकाल लेते हैं और हम लोग खुद भी निकालते हैं दोस्तों आप जैसा कि देख रहे हैं पूरे खेत में एक समान है एक साइच का है दोस्तों पूरा दस विस्ते का खेत है पूरा लगाए गया है दोस्तों गर्मी में थोड़ा पानी की समस्या जादा होती है यहां गाओं में बिजलियां जल्दी-जल्दी कड़ जाती है बहुत ठेड़ सारे प्रॉलम हो जाते हैं तो इस दिर्शी से किसानों को कभी-कभी नुस्कान भी हो जाता है दोस्तों वर्ट अभी तक ऐसा हुआ नहीं इस स साल तो दिलकुल अच्छा रहा है अध्यशी पॉडियां दोस्तों ये खासियत यहां मार्केट में आसानी से बिग जाता है और लोग आसानी से इसको खड़िद्ध क्योंकि दिसे टेस्टी होता है मीठा होता है काफी-टेस्टी और काफी मीठा होता है बहुत ही स्वाधिस तो लोग इसको काफी पसंद करते हैं बड़े वाले बोड़े से ज्यादा इसको पसंद करते हैं और लोगों को अच्छा भी लगता है तो दोस्तों अगर आप किसान भाई हैं तो आप भी थोड़ा बहुत वो के ट्राइ ले और इस्तिमाल करें क्योंकि इसका पैदावार बहुत तगड़ा होते हैं दूसरे तीसरे आप इसमें 30-80 kg तोड़ सकते हैं और रेड भी अच्छा खाचा दोस्तों है 30-40 उल्प प्रतिक उग्णा की हिसाब से मार्केट की वेल्व है तो दोस्तों आप देखेंगे हैं पौधा बिल्कुल स्वस्त है तो आप भी अगर हमारे जैसे किसान है हमारे जैसे किसान ठाई है छोटा ब बड़े पैमाने पी कर सकते हैं और ज्यादा ज्यादा इंकम कमा सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगये तो प्लीज सपोर्ट करें प्लीज लाइक करें और आपको देता रहूँगा दोस्तों